हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं हूं आपका दोस्त विजय और आज के इस ट्रेनिंग वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं, अभिनंदन करता हूं। आशा करता हूं कि आप सभी सकुशल होंगे, स्वस्थ होंगे और अपने आने वाले एग्जाम की तैयारी बड़े ज़बरदस्त तरीके से कर रहे होंगे। इसी कड़ी में मैं एक वीडियो लेकर आया हूं जिस पर हम चर्चा करेंगे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की। और ये जो कैप्सूल सीरीज लाए हूँ जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की, ये इसको ध्यान से देख लीजिएगा क्योंकि ये आने वाले एग्जाम में आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होंगे। इससे जुड़े सवाल आने की बहुत ज़्यादा संभावनाएँ होंगी। तो चलिए शुरू करते हैं आज के सेशन का पहला सवाल जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसमें बात करते हैं as per MSME definition micro small medium enterprises are. जी हाँ, अभी देखिए नया एमएसएमई के डेफिनेशन में चेंज हुआ है। तो कोविड नाइन्टीन के खिलाफ जो आर्थिक पैकेज जारी किए हैं, इसके तहत एक बड़ा कदम उठाया है भारत सरकार ने। इनने एमएसएमई के नए डेफिनेशन जारी किए हैं, तो इसको तो आप याद कर लीजिए अच्छी तरह से। इसमें माइक्रो कौन होगा, स्मॉल कौन होगा, मीडियम कौन होगा, और इसका डिसीजन जो है उनके इन्वेस्टमेंट और उनके टर्नओवर के आधार पर तय किया गया है। पहले क्या था, प्लांट एंड मशीनरी में इन्वेस्टमेंट देखा जाता था अगर मैन्युफैक्चरिंग का है तो, और इक्विपमेंट्स में इन्वेस्टमेंट देखा जाता था सर्विस में हो। अभी वर्तमान जो डेफिनेशन है इसमें इनको हटा दिया गया है। अब इन्वेस्टमेंट शब्द है, केवल इन्वेस्टमेंट शब्द है, और इन्वेस्टमेंट के आधार पर और टर्नओवर के आधार पर इसको कैटेगराइजेशन किया गया है। तो आइए देखते हैं, अगर माइक्रो यूनिट्स कहलाएंगे अगर उनमें इन्वेस्टमेंट एक करोड़ होगा और टर्नओवर जो है उनका पाँच करोड़ होगा। याद रखिए जैसा इन्वेस्टमेंट है उसका पाँच गुना टर्नओवर रखा गया है। तो माइक्रो यूनिट कहलाएगा अगर इन्वेस्टमेंट एक करोड़ होगा और टर्नओवर पाँच करोड़ होगा, और स्मॉल यूनिट कहलाएगा अगर इन्वेस्टमेंट दस करोड़ होगा, टर्नओवर जो है पचास करोड़ होगा। और मीडियम एंटरप्राइजेस कहलाएंगे, इन्वेस्टमेंट पचास करोड़ होंगे और टर्नओवर जो है दो सौ पचास करोड़ होंगे। इसमें अगर आप इन्वेस्टमेंट भी याद कर लिए ना तो टर्नओवर अपने आप याद हो जाएगा क्योंकि उसका पाँच गुना आप कर लीजिएगा। ये जो मीडियम एंटरप्राइजेस है ये तेरह मई 2020 को ये 20 करोड़ इन्वेस्टमेंट था और 100 करोड़ जो है टर्नओवर था, लेकिन अभी जून एक जून को फिर इसमें तब्दीली कर दी गई, उसमें दायरा थोड़ा बढ़ा दिया गया और इन्वेस्टमेंट को 50 करोड़ कर दिया गया और टर्नओवर को 250 करोड़ कर दिया। तो बहुत सारे एमएसएमई इसके दायरे में आ जाएंगे, तो इसको याद कर लीजिएगा। इसका कैटेगराइजेशन ये बिल्कुल ही सवाल अति महत्वपूर्ण है। चलिए अब दोस्तों बात करते हैं आज के सवाल नंबर दो पे। सवाल नंबर दो के अनुसार Reserve Bank of India has express concern over rising bad loan from Reserve Bank of India ने कंसर्न दिखाया है एक पर्टिकुलर सेक्शन में जहां पर जो बैड लोन है, NPA की संख्या और उनका अमाउंट बढ़ रहा है, तो वो सेक्टर कौन सा है? आपके ऑप्शन है पीएमईजीपी, प्रधानमंत्री मुद्रा योजना, एनआरएलएम, सीजीटीएमएससी लोन। तो जी हाँ, इसका जो आंसर है वो प्रधानमंत्री मुद्रा योजना है, क्योंकि प्रधानमंत्री मुद्रा योजना में NPA की जो संख्या है और उनका परसेंटेज है वो काफ़ी बढ़ रहा है, तो इसका सही उत्तर होगा प्रधानमंत्री मुद्रा योजना। जी हाँ दोस्तों, अब बढ़ते हैं सवाल नंबर तीन आपके स्क्रीन पर इस प्रकार है, और सवाल नंबर तीन के अनुसार what is the minimum capital for setting up a small finance bank as mandated by RBI.
जी हाँ, स्मॉल फाइनेंस बैंक के लिए जो मिनिमम कैपिटल रिक्वायरमेंट है वो कितना होगा? आपके ऑप्शन है hundred crore, two hundred crore, three hundred crore and four hundred crore. जी हाँ, वीडियो के माध्यम में भी मैं जब पढ़ाया हूँ उसमें 100 करोड़ दिखाया हूँ, लेकिन वो पहले का वीडियो है जिसको अभी भारत सरकार ने उसको बढ़ा दिया है, उसका कैपिटल, अब मिनिमम कैपिटल जो है वो 200 करोड़ होगा। तो इसको अपडेट कर लीजिए, जो पहले 100 करोड़ था मिनिमम कैपिटल रिक्वायरमेंट उसको 200 करोड़ कर दिया। ये ऐसा इसलिए किया ताकि बेहतर टेक्नोलॉजी के साथ उनको सर्विस दे पाएँ और आने वाले रिस्क के लिए वो मजबूत बैंक हो सके, क्योंकि इसमें लोन्स भी देते हैं इन लोग स्मॉल फाइनेंस बैंक, तो इसके लिए इसका जो कैपिटल है, मिनिमम कैपिटल रिक्वायरमेंट जो है 200 करोड़ रखा गया है, इसको याद कर लीजिएगा। चलिए अगला सवाल बढ़ते हैं। सवाल नंबर चार आपके स्क्रीन पर कुछ इस प्रकार है। सवाल नंबर चार के अनुसार payment banks willing to convert themselves into small finance bank can apply such a licence only after how many years of operation. जी हाँ, जो पेमेंट बैंक हैं सिर्फ वो डिपॉजिट ले सकते हैं, पेमेंट लेते हैं और डिपॉजिट भी एक लाख से ज़्यादा नहीं ले सकते। तो ऐसे बैंक जो है स्मॉल फाइनेंस बैंक के लिए कन्वर्ट कर सकते हैं कितने साल के ऑपरेशन के बाद, और आपके ऑप्शन है पाँच साल, सात साल, आठ साल, दस साल। जी हाँ, इसको जो उसका सही उत्तर है वो पाँच साल बाद। पाँच साल बाद सेटिस्फैक्ट्री तरीके से पेमेंट बैंक चलाने के बाद वो कन्वर्ट कर सकते हैं, एप्लीकेशन दे सकते हैं स्मॉल फाइनेंस बैंक में तब्दीली के लिए। पेमेंट बैंक क्योंकि लोन नहीं देते हैं, स्मॉल बैंक लोन और डिपॉजिट दोनों देते हैं, तो इसका सही उत्तर होगा पाँच साल। चलिए दोस्तों बढ़ते हैं सवाल नंबर पाँच आपके स्क्रीन पर कुछ इस प्रकार है। सवाल नंबर पाँच के अनुसार RBI has made following facility available twenty four into seven from sixteen December two thousand nineteen. जी हाँ, सोलह दिसंबर 2019 से रिजर्व बैंक ने निम्नलिखित में से कौन सी फैसिलिटी को ट्वेंटी फोर इंटू सेवन कर दिया? ऑप्शन है R T G S, SWIFT, N E F T, S F M S. जी हाँ, इसका सही उत्तर होगा N E F T. National electronic fund transfer है एन ई एफ टी, इसको ट्वेंटी फोर इंटू सेवन कर दिया सोलह दिसंबर 2019 से, तो इसको बिल्कुल याद कर लीजिए, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट सवाल है ये। दोस्तों बढ़ते हैं सवाल नंबर छः। सवाल नंबर छः आपके स्क्रीन पर कुछ इस प्रकार है। सवाल नंबर छः के अनुसार which has become the third Indian firm to cross hundred billion dollar mark in market capitalisation. Bharat का वो तीसरा जो फर्म कौन सा है जो hundred billion dollar capital marketisation में पहुँच गया है? तो इसके ऑप्शन है H D F C bank, S B I, Tech Mahindra, Infosys. Market capitalisation में थर्ड पोजीशन पे जो पहुँचा है उसका सही उत्तर है H D F C bank. Actual में भारत में इसके पहले रिलायंस है जो एक सौ बयालीस डॉल बिलियन डॉलर पे रैंक से पहले है, और उसके बाद टाटा है 114 बिलियन डॉलर पर है, और अभी 100 बिलियन डॉलर को क्रॉस किया है वो है एच डी एफ सी बैंक. पढ़ते हैं सवाल नंबर सात आपके स्क्रीन पर कुछ इस प्रकार है। सवाल नंबर सात के अनुसार RBI has kept the permissible exposure limit of a lender on a peer to peer lending for all borrower.
जी हाँ, रिजर्व बैंक ने एक एक्सपोजर नॉर्म्स रखा है, maximum exposure peer to peer lending. आजकल ये काफ़ी फेमस हो रहा है पीयर टू पीयर लेंडिंग, तो उसमें क्या कैपिंग रखा गया मैक्सिमम एक्सपोजर बोरोवर का? तो आपके ऑप्शन है 50 लैक्स, 75 लैक्स, 100 लैक्स, 150 लैक्स। तो इसका सही उत्तर है 50 लैक्स। ये बोरोवर के हित को देखते हुए, उनमें सुरक्षा की भावना को देखते हुए इनमें एक्सपोजर लिमिट रखा गया है कि 50 लाख का कैपिंग है। तो पी टू पी लेंडिंग में ऑल बोरोवर्स को लेके एट एनी टाइम 50 लाख से ज़्यादा एक्सपोजर नहीं कर सकते। तो इसका सही उत्तर है 50 लाख। चलिए दोस्तों बढ़ते हैं अब सवाल नंबर आठ आपके स्क्रीन पर कुछ इस प्रकार है। और सवाल नंबर आठ के अनुसार Reserve Bank of India has directed large cooperative bank to report all exposure above how many rupees of the central repository of information on large credit clearing. जी हाँ, रिजर्व बैंक ने कोऑपरेटिव बैंकों को निर्देश दिए हैं कि वो अपने कितने रुपए के लार्ज एक्सपोजर वाले खातों की जानकारी जो है क्रेलिक को भेजें। आपके ऑप्शन है पाँच करोड़, दस करोड़, पंद्रह करोड़ और बीस करोड़। जी हाँ, इसका उत्तर है सही पाँच करोड़। पाँच करोड़ और पाँच करोड़ से जो ऊपर के अकाउंट है, रिजर्व बैंक ने कोऑपरेटिव बैंकों को भी बोला है कि वो क्रेलिक को इसका इन्फॉर्मेशन भेजें जो इनके दायरे में नहीं थी। हालांकि अब तो कोऑपरेटिव बैंक भी जो है शेड्यूल कॉमर्शियल बैंक जैसा सीधे डायरेक्ट प्रत्यक्ष निगरानी में आ जाएंगे रिजर्व बैंक के। ये अध्यादेश जो अमेंडमेंट किया गया बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट में उसके तहत। लेकिन ये सवाल काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा क्योंकि इसके आदेश जारी किए थे। ये पीएमसी बैंक और अन्य कोऑपरेटिव बैंक के जो दिवालिया हो रहे थे, जो लोगों का पैसा फंस रहा था और एक असुरक्षा की भावना जो डिपॉजिटर में हो रही थी बैंकों के प्रति, जो कोऑपरेटिव बैंक है उनको देखते हुए ये निर्देश रिजर्व बैंक द्वारा दिए गए थे। इसका सही उत्तर होगा पाँच करोड़। चलिए दोस्तों बढ़ते हैं अब सवाल नंबर नौ आपके स्क्रीन पर कुछ इस प्रकार है। सवाल नंबर नौ के अनुसार the e auction platform e Bikri is related to. जो ई ऑक्शन प्लेटफॉर्म है ई बिक्री वो किससे रिलेटेड है? आपके ऑप्शन है online auction of attached assets by bank, financial inclusion, credit delivery to MSME, all of the above. जी हाँ, जो ई बिक्री जो पोर्टल गवर्नमेंट ने जारी किया है वो स्पेशली ऑनलाइन ऑक्शन है जो बैंक से एसेट अटैच रहते हैं और वो सरफेसी के तहत जो अटैच होते हैं उनको बेचने के लिए एक प्लेटफॉर्म दिया है गवर्नमेंट ने ई बिक्रय। तो इसका सही उत्तर होगा online auction of attach asset of by bank. जी हाँ, बैंकों के लिए कितनी दिक्कत होती है, अगर एक शहर में एक बैंक है वहाँ पर अगर कोई सिक्योरिटी अटैच्ड है तो उसको बेचने के लिए लोकल लेवल पे ही उसका ऑक्शन किया जाता था। लेकिन अभी क्या है, ई बिक्री होने की वजह से पूरा ग्लोबली कोई भी पार्टिसिपेट कर सकता है। गवर्नमेंट ने ये प्लेटफॉर्म दिया है, तो इसका सही उत्तर होगा ई बिक्री। ऑनलाइन ऑक्शन के लिए बैंकों के एसेट्स बेचने के लिए बनाया गया है। चलिए दोस्तों बढ़ते हैं आज के वीडियो का अंतिम सवाल जो दसवां नंबर सवाल है। और दसवां नंबर सवाल कहता है कि which bank has introduce one time password ATM cash withdrawal from first January 2020। जी हाँ, एटीएम में अगर विड्रॉल करने जाते हैं तो काफ़ी फ्रॉड सुनाई देते हैं, तो ऐसे फ्रॉड को रोकने के लिए कौन से बैंक ने फर्स्ट जनवरी 2020 से एटीएम में कैश विड्रॉल के लिए जो है ओटीपी की व्यवस्था करी है? और आपके ऑप्शन है HDFC, Canara bank, Axis bank, SBI.
जी हाँ दोस्तों, इसका सही उत्तर होगा स्टेट बैंक ऑफ इंडिया है। स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने अपने ग्राहकों के लिए 1 जनवरी 2020 से जो भी विड्रॉल करेंगे उनमें ओटीपी की व्यवस्था चालू कर दी है। तो इसको ध्यान देने वाली बात है, इंपॉर्टेंट है, आप याद रखिए। स्टेट बैंक, इसके पहले केनरा बैंक ने भी किया था जो दस हज़ार के विड्रॉल पे ही होता था, लेकिन इस अभी जो सवाल आ सकेंगे वो स्टेट बैंक के लिए आएंगे, तो इसको याद रखिएगा स्टेट बैंक के लिए। जी हाँ दोस्तों, ऐसे ही कैप्सूल सवाल मैं लेते लेके आते रहूँगा आपके साथ, और आने वाले एग्ज़ाम तक आपके जब एग्ज़ाम होंगे बहुत सारे इंपॉर्टेंट सवाल आपके पास आ जाएंगे, जिससे कि आपकी जो तैयारी है पुख्ता हो जाएगी और सफलता के रास्ते तक आप बड़े ही आसानी से पहुँच जाएंगे। बिल्कुल आपने करना क्या है, जो जो मैं बता रहा हूँ उसी को सीखते जाइए, और जैसा जैसा मैं मटेरियल अपलोड कर रहा हूँ उसको थोड़ा रिव्यू कर लीजिए, नोट्स बनाते रहिए, थोड़ा थोड़ा पढ़ते रहिए, हर दिन दो घंटा पढ़ते रहिए, सफलता आपको मिलेगी। जी हाँ दोस्तों, आज गुरु पूर्णिमा है। गुरु पूर्णिमा की आपको बहुत सारी शुभकामनाएं। जीवन में गुरु का बहुत महत्व होता है। गुरु जो है ज्ञान रूपी प्रकाश से जीवन के अंधेरे में उसको दूर करके उसमें उजाला लाने का प्रयास करते हैं। आप अगर उनके सानिध्य में रहेंगे तो ज़रूर सफलता मिलेगी। मैं तो कहूँगा जीवन उसके लिए स्ट्रगल है जिसको जीवन में गुरु नहीं मिला, क्योंकि उसको पता ही नहीं करना क्या है, वो भटकता रहेगा। लेकिन जीवन में जिसको गुरु मिला, जीवन उसके लिए खेल है, क्योंकि गुरु बता देगा ऐसे खेल तू जीत जाएगा, ऐसे खेल तू चौका मार देगा, ऐसे खेल तू छक्का मार देगा। तो गुरु जैसे ही बताएगा वैसा ऐसे पढ़ तो पास हो जाएगा। तो जीवन में जिसको गुरु नहीं मिला, जीवन उसके लिए संघर्ष है, क्योंकि उसे पता ही नहीं क्या करना है, वो भटकता रहेगा। जीवन में जिसको गुरु मिला, जीवन उसके लिए खेल है, क्योंकि वो खेलते खेलते जीत जाएगा। और गुरु के बताए हुए रास्तों पे जो जल पड़ा, जीवन उसके लिए उत्सव है। जी हाँ, गुरु रास्ता बताता है और उस रास्ते पर अगर कोई शिष्य चलने लग गया तो जीवन उसके लिए फेस्टिवल की तरह होता है, वो फेस्टिवल मनाता है। तो आशा करता हूँ कि आप भी जीवन को फेस्टिवल की तरह देखते हैं और अपने जीवन में गुरु ज़रूर बनाइए। आप पुराने ज़माने में देखिए, पुराने महाकाव्य में जाइए, रामायण महाभारत में देखिए, राम जो भगवान थे उनके भी गुरु थे, सबके गुरु थे। और उन लोग इतने आज्ञाकारी थे कि अगर उनको जंगल भी जाना है ना तो गुरुजी आज्ञा चाहिए, जंगल जाना चाहता हूँ, गुरुजी आज मुकुट पहन लूँ, आज आखेट पे चले जाऊँ, आज ये काम कर लूँ। तो गुरुजी बोलते थे आज नहीं करना, तो नहीं करते थे। लेकिन आज क्या होता है, आज हम किसी से पूछते ही नहीं, काम कर जाते हैं। इसीलिए असफलता मिलती है। और एक अगर सच्चा गुरु आपको मिल जाए, हर क्षेत्र का गुरु अलग हो सकता है, परिवार चलाने के लिए गुरु अलग हो सकता है, जीवन में जीने के लिए अलग गुरु हो सकता है, समाज में रहने के लिए गुरु अलग हो सकता है, शिक्षा के क्षेत्र का गुरु अलग हो सकता है, जो योग तपस्या के लिए गुरु अलग हो सकता है। तो आप अपने फील्ड में जो मंजिल हासिल करना चाहते हैं उसके लिए गुरु का चयन जरूर करिए और गुरु के सानिध्य में रहिए, जिससे आप सीखते भी रहेंगे और जीतते भी रहेंगे और अद्भुत जीवन का आनंद उठाते हुए आप सफलता के चरम सीमा पर पहुंच जाएंगे। जी हाँ दोस्तों, आशा करता हूँ कि आप सभी जो है अच्छे से तैयारी कर रहे होंगे। आपकी सफलता की कामना करते हुए मैं आपसे विदा लेता हूँ। फिर मुलाकात होगी अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए आपका धन्यवाद, नमस्कार, thank you so much.